गुड मॉर्निंग एवरीवन। दोस्तों आज है October twenty first twenty twenty three और हम लोग करेंगे the Hindu newspaper के एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और आज हम लोग कौन-कौन से टॉपिक करने वाले हैं। एक नया टॉपिक यहाँ पे ऐड होगा जिसका हम लोग बोलेंगे रैपिड एक्स क्या होता है, जिसकी वजह से आने वाले समय में इंडिया में जो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है पूरी तरह से चेंज हो सकता है। तो रैपिड एक्स के बारे में बात करेंगे, ये क्या है, इसका बेनिफिट क्या है, ऑफ कोर्स एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे UPSC में प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन भी पूछे गए हैं, हम वो लोग यहाँ पे वो भी देखेंगे। उसके अलावा Theyyam dance क्या होता है, क्यों सेलिब्रेट किया जाता है, कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है, हमारे आर्ट एंड कल्चर वाले टॉपिक से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। Prelims के लिए तो टॉपिक थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंडिया कनाडा के बीच में जो इश्यूज चल रहे हैं उसको लेकर थोड़ा बात करेंगे और उसी के साथ साथ वियना कन्वेंशन क्या कहती है अबाउट डिप्लोमेट्स, वो बात करेंगे। हाई कमीशन क्या होता है, कॉन्सुलेट क्या होता है, एम्बेसडर क्या होता है, ये कुछ टर्म हम लोग यहाँ पे जानेंगे जो कि यूजली फॉरेन पॉलिसी के कॉन्टेक्स्ट में यूज़ की जाती हैं। उसके अलावा हमारे जो ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स हैं जैसे नेटफ्लिक्स, अमेजोन प्राइम वगैरह, वो सब, उनको लेके कुछ रेगुलेशंस किए गए हैं स्मोकिंग को लेके, तो वो थोड़ा हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। ये टॉपिक Prelims के लिए थोड़ा कम इंपॉर्टेंट है, मेंस के लिए थोड़ा आप इसको ज़्यादा पर्सपेक्टिव दे सकते हो। उसके अलावा वर्क प्लेस पे जो हैरेसमेंट होता है वीमेन का, उसके बारे में सुप्रीम कोर्ट की एक बड़ी अच्छी ऑब्जर्वेशन आई है, उसके बारे में बात करेंगे। और क्योंकि ये टॉपिक एडिटोरियल नेचर का ही है, इसलिए मैंने स्पेशली आज एडिटोरियल इंक्लूड नहीं किया है। और वैसे भी आज दो एडिटोरियल आए थे, सैटरडे का दिन होता है, खास मुझे लगे नहीं थे, तो मैंने सोचा कि कोई ना, हम लोग यहाँ पे बाजी मार लेते हैं, तो आज मैंने इसको इंक्लूड कर दिया है। ठीक है जी, चलो, तो एडिटोरियल की कोई कमी महसूस आपको नहीं होगी क्योंकि ये टॉपिक ऑलरेडी एक एडिटोरियल का कंटेंट है। PM flags off country's first regional rapid transit system Namo Bharat. देखिए UPSC में ऐसे डायरेक्ट तो सवाल नहीं आएगा कि बताइए नमो भारत जो है वो कौन-कौन से रूट के ऊपर चली है, बड़े कम चांसेस होते हैं UPSC में। लेकिन अगर आप दूसरे एग्जाम देते हो, सीडीएस का या कोई और एग्जाम देते हो, वहां पे डेफिनेटली ये सवाल आ जाते हैं कि रूट पूछ लेते हैं आपसे, कौन सा रूट पे वो ट्रेन चली है, उसके बारे में हल्का फुल्का पूछ लेते हैं। तो नमो भारत के नाम से रैपिड एक्स, जो जिसे हम लोग रैपिड एक्स कह रहे हैं, इसे आप जो है रीजन रैपिड ट्रांजिट सिस्टम भी कह सकते हो, आरटीएस भी कह सकते हो। ये जो है वो उसकी शुरुआत यहाँ पे हुई है। देखिए क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, 17 किलोमीटर का जो स्ट्रेच है फ्रॉम साहिबाबाद टू दुहाई डिपोट, जो कि उत्तर प्रदेश में पड़ता है, वहां से इसकी शुरुआत हुई है। हालांकि ये जो पूरा स्ट्रेच है वो स्ट्रेच 82 किलोमीटर का है, दिल्ली से लेके मेरठ तक का, लेकिन उस स्ट्रेच के बीच में जो अभी शुरुआत हुई है वो दुहाई डिपोट से लेके साहिबाबाद से शुरू होगी, दुहाई डिपोट तक जाएगी। बाकी की जो बचा हुआ रूट है वो 2025 तक कंप्लीट हो जाएगा, ऐसा कहा गया है।
ये तो हल्का सा इंफॉर्मेशन जो कि इसके बारे में है, ठीक है जी। रैपिडएक्स क्या है, कैसे काम करता है? पहली बात तो इंडिया की पहली रीजनल ट्रांसपोर्ट सिस्टम है, इंडिया की nation's fastest inter state transit system है, फास्टेस्ट इंटर स्टेट। प्रायोरिटी कौन कौन से पाँच स्टेशन की है यहाँ पे? साहिबाबाद, गाजियाबाद, गुलधर, दुहाई और दिहाई डिपोट, जैसे कि हम लोगों ने बात किया है। नेशनल कैपिटल रीजन जिसे हम लोग एनसीआर कहते हैं, एनसीआरटीसी ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन, ये इसकी नोडल एजेंसी है। 2025 तक का टारगेट इन्होंने अभी रखा है इस पूरी स्ट्रेच के लिए, जैसे मैंने आपको बताया। 160 किलोमीटर पर आवर इसकी मैक्सिमम स्पीड होगी, जो एवरेज स्पीड होगी वो होगी 100 किलोमीटर पर आवर। तो एक घंटे से भी कम समय में आप दिल्ली से मेरठ पहुँच सकते हो। ऑफ कोर्स इसलिए चलाया जाता है। देखिए ये मॉडल ना आप कंपेयर कर सकते हो, इसे ना आप जापान के मॉडल से कंपेयर कर सकते हो। जापान का ट्रांसपोर्ट मॉडल दुनिया में वन ऑफ द बेस्ट कहा जाता है। जो शुरुआती जो मेट्रो स्टेशन चले, ट्रेन चली, उसके अलावा जो सुपर फास्ट ट्रेन चली, बुलेट ट्रेन चली, जापान से शुरुआत हुई, फिर बाद में वो फ्रांस, जर्मनी, जापान, चाइना हर जगह चली गई। तो जापान में जो जैसे टोक्यो है, Tokyo is one of the most developed city in the world and most populous भी है। टोक्यो की सक्सेस का एक बहुत बड़ा रीजन ये है कि टोक्यो के अंदर जो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है वो बहुत जबरदस्त है। कैसे है? जैसे मान लो ये है टोक्यो। जब 1970s में टोक्यो की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ने लगी और जापान की गवर्नमेंट को लगा कि यार हम इसे मैनेज नहीं कर पा रहे हैं, तो उन्होंने रीज़न फाइंड आउट करने की कोशिश की। उसके पीछे रीज़न क्या था? रीज़न ये था कि जो बाहर से गाँव या छोटे कस्बे टाउन हुआ करते थे, वहाँ से लोग टोक्यो में आया करते थे काम करने के लिए और फिर परमानेंट वो यहीं पे रहना शुरू कर दिया करते थे, जिससे सिटी का जो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर था वो ओवरवेलम हो गया और मैनेज नहीं कर पाए। तो उन्होंने क्या जुगाड़ लगाया, जापान की सरकार ने सोचा, प्लानिंग किया कि हम लोग ना टोक्यो से बाहर की तरफ 100 किलोमीटर, 150, 200, 300 किलोमीटर जहाँ तक भी वो टाउन जाते हैं, यहाँ तक हाई स्पीड बुलेट ट्रेन चलाएँगे, जिससे क्या होगा भैया, लोग यहाँ से टोक्यो में क्यों रहने के लिए आ रहे हैं? क्योंकि वो बहुत दूर पड़ता है। अगर वही डिस्टेंस अगर आप आधे घंटे में, एक घंटे में, दो घंटे में भी अगर आप कवर कर पा रहे हो, तो आप ये टोक्यो में आके क्यों रहोगे? आप अपने नेटिव प्लेस से आओगे सुबह काम करने के लिए, शाम को वापस चले जाओगे। ये टोक्यो के अंदर मॉडल को इंपैक्ट किया गया, बाद में इसको जापान की कई सारी सिटीज के अंदर इंप्लीमेंट किया गया। हाई स्पीड ट्रेन चलाने का बेसिक पर्पस जापान में यही था कि कनेक्टिविटी करना आसपास के एरिया से, जिसकी वजह से टोक्यो डीकंजेशन हो गया, पॉपुलेशन जिस तरह से बढ़ रही थी वो कम हो गया। और नाइनटीन सेवेंटीज के बाद, बाद से जो एक पूरा जाल बिछ गया, जिसकी वजह से लोग अभी आप देखोगे टोक्यो में लोग तीन सौ, तीन सौ किलोमीटर से भी, अ, जो है टोक्यो के अंदर जो है वो डेली कम्यूट करते हैं जॉब करने के लिए। सुबह आते हैं, शाम को चले जाते हैं जॉब के बाद, क्योंकि हाई स्पीड ट्रेन है, तीन सौ, साढ़े तीन सौ किलोमीटर की स्पीड पे चलती है, आप जल्दी पहुँच जाते हो।
वही थोड़ा मॉडल आप देखोगे अभी एनसीआर के अंदर इसको इंप्लीमेंट किया जा रहा है। जो रैपिड एक्स ट्रेन है अभी जो चलाई गई है, ये उसी तरह की स्ट्रेटेजी का एक पार्ट हो सकता है, है बेसिकली उसी का पार्ट है। अब ठीक है, वहां पे साढ़े तीन सौ की स्पीड से चल रही है, हमारे यहाँ पे भी बुलेट ट्रेन तो नहीं है कम से कम। जैसा इंडिया का सिचुएशन है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, हमारा जीडीपी है, उसके हिसाब से हम लोग वन सिक्सटी से काम चला लेंगे। लेकिन मॉडल वही है कि जो आसपास के मेरठ या आसपास के जो लोग हैं आने वाले, समय की बचत होगी, ठीक है, ट्रैफिक कंजेशन कम होगा दिल्ली में, ऑफ कोर्स ही बात है भाई, आप डेली ये पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज़ करोगे, एयर क्वालिटी भी इंप्रूव होगी क्योंकि प्राइवेट व्हीकल्स का यूज़ कम होगा ऑफ कोर्स। और जब इस तरह की चीज़ें होती है तो इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ती है, नए नए स्टेशन आएंगे, वहाँ पे लोग दुकानें खोलेंगे, बहुत सारी चीज़ें होंगी, तो इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ेगा, नए नए लोग बिजनेस में आएंगे, अट्रैक्शन अट्रैक्ट होगा, जीडीपी ग्रोथ होगी, लोगों को काम धंधा मिलेगा, सोशल इक्विटी बढ़ती है क्योंकि आप ये तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है ना, तो गरीब अमीर में कोई फर्क नहीं है भैया, हर किसी के लिए एक्सेसिबल है, कोई भी इसका यूज कर सकता है। तो कुछ समाज का कुछ ऐसा, ऐसे लोग, ऐसा हिस्सा जो अभी इकोनॉमी का में पार्टिसिपेट नहीं कर पाता है क्योंकि उसके पास ट्रांसपोर्टेशन के साधन नहीं है या उसके पास प्राइवेट व्हीकल का अरेंज करने का साधन नहीं है, तो वो लोग भी ट्रेन का यूज करके ट्रैवल कर सकते हैं। आप दिल्ली में आइए, दिन भर आप काम करिए, शाम को आप वापस चले जाइए। दिन में आप जो है यहाँ पे हजार पंद्रह सौ रुपये बनाओगे, आप वापस जाके अपने घर पे रहिए। दिल्ली में आपको पंद्रह बीस हजार का किराए का रूम लेने का, मकान लेने की रिक्वायरमेंट ही नहीं है। नए लोगों का जो इकोनॉमिक स्टेटस डेफिनेटली यहाँ पे इंप्रूव होगा। और सेटल टाउन की जैसे मैं बात करूँ, जैसे टोक्यो की मैंने बात किया, तो आसपास के जो सेटेलाइट टाउन है वो डेवलप हुए। ऐसे ही जो एनसीआर रीजन है बहुत कंजेस्टेड हो चुका है, दो करोड़ से प्लस पॉपुलेशन हो चुकी है, मैनेज नहीं कर पा रहे हैं। तो आसपास के एरिया जैसे पानीपत, वो यहाँ पे ऐड होगा। इवन हो सकता है कि कुछ सालों तक करनाल तक भी डेवलप हो जाए, अलवर तक डेवलप होगा, जयपुर तक डेवलप होगा, इधर से मेरठ, उधर से गाजियाबाद। तो ये जो सैटेलाइट टाउन है इनको कनेक्ट करना है एनसीआर से, ताकि यहाँ के लोग जो डेली अप डाउन वहां पे कर सकें, राइट। तो ये जैसे दिल्ली पानीपत का इन्होंने यहाँ पे बताया है, अलवर तक का भी बताया है, दिल्ली गाजियाबाद तक का बताया है, मेरठ का तो हम लोगों ने शुरुआत कर ही दी है। तो ये उसी एक अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर, गवर्नेंस, पोल्यूशन, आप ये एग्जाम्पल को कहीं जगह पे फिट कर सकते हो। तो आपको हर चीज के लिए अलग एग्जाम्पल रट्टा मारने की रिक्वायरमेंट नहीं है। पोल्यूशन पे क्वेश्चन आए, इसको दे दो एग्जाम्पल पे। अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर पे आए, रैपिड एक्स का एग्जाम्पल डाल दो, ठीक है। पॉपुलेशन के ऊपर आए, आप इसको डाल सकते हो आराम से। इकोनॉमिक डेवलपमेंट के ऊपर आए, सेम एग्जाम्पल आप डाल सकते हो, राइट। और उसके अलावा अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर पे क्वेश्चन है, आप फिर से इसको डाल सकते हो क्वेश्चन को। अर्बन पॉपुलेशन तो ये हमारे सिलेबस में बता एक्सप्लिसिटली मेंशन भी किया गया इस टॉपिक को। आप एक ही एग्जाम्पल कई जगह पे फिट कर सकते हो। ये आपकी स्मार्टनेस होती है कि आप उसको किस तरह से अंडरस्टैंड करते हो।
तो ये थोड़ा टॉपिक आप उस, अ, अंडरस्टैंडिंग से समझ सकते हैं, ठीक है जी। देखिए यहाँ पे, अ, ट्रांसपोर्टेशन और हमारा जो, अ, अ, रोड, रोडवे नेटवर्क है, रेलवे नेटवर्क है, कम्युनिकेशन जो एनसीईआरटी का अंदर चैप्टर दिया हुआ है, वहाँ से एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं। 2014 में भी यहाँ से सवाल आया था, 2017 में भी आया था, 2021 में भी आया था। तो <coughs> थोड़ा सा आपने ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए जी, तो the colourful start of the paddy season, paddy season की शुरुआत हो चुकी है, ठीक है। Colourful start of the paddy season, और वहां के जो है Theyyam dance होता है, ठीक है, और उसी के लिए भैया तैयारियां चलनी वहां पे शुरू हो गई हैं। पहले स्टेटमेंट को पढ़ लेते हैं क्या लिखा, फिर उसके बाद में अलग से चलेंगे। देखिए, Veliya Valappil Chamundi Theyyam proceeds to Thimirvayal in the Kasaragod district in, in the to sow paddy seeds to mark the beginning of the Pancha paddy farming season. तो ये पंचा पैडी फार्मिंग सीजन शुरू हो चुकी है कहाँ पे, कासरगोड के अंदर। और आपको ये जो दिख रहे हैं ना थेय्यम, इन्हें कहा जाता है थेय्यम, ये लोकल गॉड है। और जो सीजन की, जो पैडी की कल्टीवेशन की, धान की जो शुरुआत होती है बेसिकली वो इनसे करवाई जाती है, ठीक है। तो ये क्या है, अ थेय्यम is a, देखिए साफ साफ लिखा हुआ है, a ritualistic performance where pantheistic deities, तो आप इनको पैंथिस्टिक डेटीज कह सकते हो, goddess in the most part are summoned to the body of the performing man. आपने एक फिल्म भी देखी होगी थोड़े समय पहले, एक मूवी आई थी साउथ इंडिया से, बड़ी जबरदस्त मूवी थी, उसके अंदर भी थोड़ा ये कॉन्सेप्ट दिया गया था कि जो गॉड है, गोडेस है, वो आपकी बॉडी के अंदर एंट्री करती हैं, राइट, और फिर वो परफॉर्मेंस देती हैं, डांस करती हैं, ऑल that, वो सब यहाँ पे होता है। तो एक तो थेय्यम के बारे में आपको हल्का साइड है ये होना चाहिए। अब थोड़ा डिटेलिंग में भी घुस जाते हैं भैया क्या है। तो मिड अक्टूबर से लेके मिड नवंबर तक, जो कि साउथ इंडिया में, केरला में, some part of Karnataka also, वहां पर ये वो पैडी सीजन होता है। नॉर्थ इंडिया में नहीं है, नॉर्थ इंडिया में खत्म हो चुका है, पैडी कट चुकी है, धान मोस्टली कटाई हो चुकी है, केरला में भी लगाई जाएगी मिड अक्टूबर से लेके मिड नवंबर तक। तो इसे मलयालम मंथ ऑफ थुलम भी कहते हैं, जब इसको परफॉर्मेंस दिया किया जाता है थेय्यम को। It's a kind of dance form. Northern Kerala में और सम पार्ट ऑफ कर्नाटका में जो है इसका यूज किया जाता है, फोक डांस रिचुअल होता है। इसी तरह का एक डांस होता है जिसे हम लोग भूत कोटा कहते हैं, वो जो मूवी के अंदर भी दिखाया गया है, आ, ठीक है। It is followed by the Tulunadu region of the neighbouring Karnataka. तो आप ये कह सकते हो कि जो थेय्यम है वो केरला में है, इसी का एक और सिमिलर वर्जन कर्नाटका में है जिसे हम लोग तलुंडू कहते हैं, या, या भूत कोटा इसको कहा जाता है, ठीक है, तुलुंडू के अंदर फॉलो होता है। थोड़ा आपको इसमें ध्यान रखना है। Over time it has evolved into a social religious ceremony.
अब इसकी खास बात क्या है ना, ये जो Theyyam dance है, फोक डांस, ये यूजली हायर कास्ट के द्वारा नहीं बल्कि सो लोअर कास्ट के द्वारा जो है वो ज्यादा परफॉर्म किया जाता है। शेड्यूल कास्ट, अ, के द्वारा ज्यादा परफॉर्म किया जाता है, ये इसकी खास बात है। Lowest caste of the Kerala's caste system. Theyyam is perform by the for the individuals from the caste and the tribes. कुछ खास के इन्होंने नाम दिए हैं जैसे पुलियार, वन्नम, मलायम, वेलन, कलानाड़ी, ठीक है, उनके द्वारा यूज किया जाता है। इसकी एक खास बात पता क्या है, ये कोई एक गॉड नहीं है कि जैसे मान लो, अ, शिवा है, विष्णु है, नहीं, एक गॉड नहीं है, ये इंडिविजुअल गॉड होते हैं और जो एक छोटी-छोटी कम्युनिटी को बिलोंग कर सकते हैं, इंडिविजुअल्स को भी बिलोंग कर सकते हैं। इसीलिए आप वहां पे देखोगे थेय्यम के अंदर five fifty six, four fifty, fifty six के जो थेय्यम्स हैं, थेय्यम मतलब जो डांस करते हैं, उनको आइडेंटिफाई किया गया है। और ये यूजली मेल परफॉर्मेंस होते हैं, सिर्फ एक एक्सेप्शन है वहां पे जिसे हम लोग कहते हैं देवाकुतु थेय्यम, जिसके अंदर वीमेन परफॉर्म करती हैं, बाकी सभी के अंदर मेल परफॉर्म करते हैं। देखिए पहले मैंने आपको बताया, इसके लिए कोई जैसे शिवा, विष्णु ऐसे गॉड नहीं होते हैं, ये इंडिविजुअलिस्टिक गॉड होते हैं, लोकल डेटीज होते हैं। जैसे किसी गांव के एक डेटी होता है, दो तीन गांव का मिला के एक डेटी हो सकता है, एक गॉड हो सकता है, वो परफॉर्म करते हैं, ठीक है। मोस्टली मेल इसको परफॉर्म करते हैं। The first segment of the performance is commonly refer to the Velattam और द थोत्तम। शुरुआती परफॉर्मेंस जो है इसको कहा जाता है। म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट कौन कौन से यूज होते हैं, चेंडा, ये सब आप थोड़ा देख सकते हैं। ये वाला पार्ट थोड़ा इंपॉर्टेंट नहीं है, आप छोड़ सकते हो। बाकी जो चीजें मैंने आपको बताई Prelims में आपसे एज it is पूछा जाता है, थोड़ा आपने याद रखना है। एक तो हमारे पास पास क्लासिकल डांस हो गए, है ना, फोक आर्ट से भी क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है, परफॉर्मिंग आर्ट्स वगैरह से पूछे जाते हैं। With reference to the famous Sattriya dance, ये 2014 का सवाल आया था, इसका आंसर हो जाता है बी एंड, अ, बी होता है 1 एंड 2। अ, ये जो सत्रिया डांस है ये it is based on the classical ragas and the talas और the devotional song compose by Tulsidas. नहीं, ये नहीं है, ठीक है, अ, ये भजन नहीं है, सत्रिया एक डांस परफॉर्मेंस होती है और ये music, dance, drama, it is a century old living tradition of the Vaishnavites of the Assam, ठीक है। सत्रिया डांस ये this is one of the classical dance, ठीक है। अच्छा, ये क्लासिकल डांस है कि नहीं है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए जरा, ठीक है। बोल तो दिया मैंने आपको, बट आप मुझे कमेंट में बताइए क्या सत्रिया एक क्लासिकल डांस है, यस और नो। चलिए जी, did not violate the diplomatic norms India tells Canada. तो जैसा कि ये न्यूज़ हमें पहले से अच्छे से पता है कि इंडिया ने कनाडा को कहा था कि भैया आपके जो 41 जो डिप्लोमेट्स हैं इंडिया से, आप उनको प्लीज़ हटा लीजिए। तो पहले उनको दिया गया था 10 अक्टूबर का टाइम दिया गया था, फिर बाद में उसको एक्सटेंड करके 20 अक्टूबर कर दिया था।
अभी कल 20 तारीख हो गई है तो फाइनल डेडलाइन खत्म हो चुकी है और अभी कनाडा ने अपने यहाँ से 41 डिप्लोमेट्स को, जो स्टाफ डिप्लोमेटिक स्टाफ होता है, उसको वापस कर लिया, क्योंकि इंडिया ने साफ-साफ कहा था कि 20 तारीख के बाद आपको कोई भी इम्यूनिटी नहीं मिलेगी। इम्यूनिटी का मतलब क्या होता है कि भैया आपको कोई हाथ नहीं लगा सकता, ये होता है इम्यूनिटी। जैसे कोविड नाइन्टीन में जो वायरस ने हमारे ऊपर अटैक किया था तो वैक्सीन लगाई जाती है, क्यों लगाई जाती है? इम्यूनिटी के लिए, प्रोटेक्शन के लिए। तो जो डिप्लोमेटिक स्टाफ होता है उसको एक, एक डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी होती है। इसका मतलब ये है, मान लो कनाडा की एम्बेसी के अंदर किसी ने कोई क्राइम कर दिया तो उसके ऊपर इंडियन लॉज नहीं लगेंगे, इंडिया की पुलिस जाके वहां पे किसी को अरेस्ट नहीं कर सकती, चाहे वो जो मर्जी क्राइम करे। उसके ऊपर जो कानून लागू होगा वो कनाडा का कानून लागू होगा, क्योंकि जो एम्बेसीज होती हैं, जो डिप्लोमेटिक ऑफिस होते हैं, वो इंडिया की टेरिटरी नहीं है, वो कनाडा की टेरिटरी होती है। जैसे अमेरिका में इंडिया की एम्बेसी है, वो अमेरिकन, वो इंडिया, वो अमेरिका की लैंड पे बना हुआ है, लेकिन वो इंडियन टेरिटरी है। उस एम्बेसी के अंदर जो भी होगा वो वहां पे इंडिया के कानून लागू होंगे, अमेरिका के नहीं होंगे। और उस एम्बेसी के अंदर जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है वो इंडिया के जीडीपी का पार्ट होंगे, अमेरिका के जीडीपी का पार्ट नहीं होंगे, क्योंकि दैट इज इंडियन टेरिटरी। तो इंडिया के अंदर जो कैनेडियन डिप्लोमेटिक ऑफिस हैं वो कैनेडियन टेरिटरी है, इसलिए उनको इम्यूनिटी मिली हुई है, इंडियन कानून उनको कुछ नहीं कर सकता। तो 20 तारीख के बाद हम लोगों ने साफ-साफ कह दिया था, भैया या तो इनको हटा लीजिए, नहीं तो हम आपकी इम्यूनिटी खत्म करेंगे, आपको अरेस्ट करेंगे, आप देख लीजिए। तो उन्होंने यहाँ से बेसिकली हटा लिया है। अब कनाडा का यह कहना है कि साहब ये जो आपने किया है, ये वियना कन्वेंशन जो डिप्लोमेटिक रिलेशन में बनाई गई थी 1961 में, उसके अगेंस्ट में है। इंडिया ने कहा भैया ऐसा कुछ भी नहीं है, ये बिल्कुल कानून के दायरे में है। तो अब क्या होगा, कनाडा के जो लोकल कॉन्सुलेट थे चंडीगढ़ में, मुंबई में, बेंगलुरु में, वो हो गए हैं बंद। कहाँ बचा है? जो हाई कमीशन है दिल्ली में। आप बोलोगे सर आप यहाँ पे हाई कमीशन कह रहे हो, यहाँ पे आप कॉन्सुलेट कह रहे हो, ये क्या बात हुई? जो मेन एम्बेसी होती है उसे कहते हैं हाई कमीशन, ठीक है। जो सर्विंग ऑफिस होते हैं उन्हें कहते हैं कॉन्सुलेट। थोड़ा आगे बताऊंगा आपको क्या होता है। सवाल यह कि इंडिया ने ऐसा किया क्यों? इंडिया ने ऐसा क्यों ये इसलिए किया कनाडा को कि भैया आप हमारे काम में टांग अड़ा रहे हो, Khalistan movement and all that, इसलिए आप यहाँ से निकलिए। अब हाई कमीशन कॉन्सुलेट के थोड़ा बहुत डिफरेंस बताता हूँ क्या होता है। हाई कमीशन के अंदर जो ऑफिसर्स होते हैं, IAFS ऑफिसर होते हैं, वो इंडियन फॉरेस्ट सर्विस में जाते हैं, जिसकी आप तैयारी कर रहे हो, सीनियर होने के बाद आप जाते हो बेसिकली। वैसे तो जूनियर भी जा सकते हैं, लेकिन वो पावर आपको सीनियर होने के बाद मिलती है। जो एम्बेसडर होते हैं हमारे, जो हाई कमिश्नर्स होते हैं, वो Indian Government के रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं।
जो उस देश में रहते हैं और हमारी सरकार का जो कम्युनिकेशन होता है उनकी सरकार के साथ वो पूरा हैंडल करते हैं, जो हाई कमिश्नर होते हैं। कॉन्सुलेट जो है वो हल्का सा डिफरेंट होता है, हालाँकि दोनों ही रिप्रेजेंट करते हैं इंडिया को। मान लो इंडिया का कॉन्सुलेट है कनाडा में और हाई कमीशन, दोनों इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा फर्क होता है दोनों में। क्या फर्क होता है? जैसा कि हाई कमीशन मैंने आपको बता दिया, उसके अंदर एम्बेसडर होते हैं जो सर्विस देते हैं। कॉन्सुलेट थोड़ा सा डिफरेंट होता है। अब आप मान के चलिए इंडिया की एम्बेसी है वॉशिंगटन में, लेकिन अमेरिका तो बहुत बड़ा है, ठीक है। अमेरिका में हो सकता है कोई आदमी न्यूयॉर्क में रह रहा हो, कोई आदमी कैलिफोर्निया में रह रहा हो। अब उसको अगर कोई हेल्प चाहिए, कोई पासपोर्ट बनवाना है, एक्सटेंशन करवानी है, कोई परमिशन लेनी है उसको, या कोई और दिक्कत आ गई, वो भाई बेचारा भागे भागे वॉशिंगटन थोड़ी जाएगा इंडियन एम्बेसी के अंदर। इसीलिए इंडियन सरकार ने अमेरिका में कई सारे कॉन्सुलेट ओपन कर रखे हैं, छोटे छोटे ऑफिस। एक न्यूयॉर्क में होगा, एक सिएटल में होगा, एक लॉस एंजलिस में होगा, ऐसे हम लोगों ने ओपन कर रखे हैं। तो लॉस एंजलिस के आसपास जितने लोग रहते हैं उनको वॉशिंगटन नहीं जाना पड़ेगा, तो वो कॉन्सुलेट में आके सर्विस ले सकते हैं, जैसे पासपोर्ट, वीजा, इस तरह की सर्विस होती है, ठीक है। तो कॉन्सुलेट और हाई कमीशन में ये फर्क होता है। High commission government to government high level conversation होती है। कॉन्सुलेट में उस देश में रहने वाले नागरिकों की सर्विस प्रोवाइड कराई जाती है जो इंडियंस हैं। इंडियन कॉन्सुलेट इंडियन सिटीजन्स को सर्विस प्रोवाइड करवाता है जो अमेरिका में रहते हैं। ये इन दोनों के अंदर थोड़ा सा फर्क होता है। तो आप कह सकते हो high commission is a type of embassy जहाँ पे होते हैं एम्बेसडर, ठीक है, that represent the country in a foreign land, जो इंडिया को रिप्रेजेंट करता है अमेरिका में, कनाडा में। जबकि जो कॉन्सुलेट होता है वो वहाँ पे रहने वाले सिटीजन्स को सर्विस प्रोवाइड करवाता है। ये दोनों में थोड़ा फर्क होता है। अभी आप कई बार सुना होगा आपने, हम कहीं कहीं हाई कमिश्नर का यूज करते हैं, कभी कहीं एम्बेसडर का यूज करते हैं, इन दोनों में क्या फर्क होता है? बेसिकली होता कुछ नहीं, दोनों सेम ही चीजें होती हैं। जैसे आपने महाभारत तो सुना होगा, महाभारत में जब कौरव और पांडवों के बीच में लड़ाई होने वाली थी, मतलब प्लानिंग चल रही थी उनके बीच में आपस में, तो श्री कृष्ण जी को भेजा गया था, पांडवों ने भेजा था अपने रिप्रेजेंटेटिव के रूप में, कहाँ? कौरवों से बात करने के लिए कि आखिरी टाइम पे शायद ये लड़ाई को टाला जा सके। तो एज अ पीस प्रपोजल के लिए श्री कृष्ण जी को वहाँ पे भेजा गया था। कृष्ण जी ने जाके उनको कहा था, भाई देखिए हमें राजपाट नहीं चाहिए, पांडवों को सिर्फ पाँच गाँव चाहिए, आप उनको पाँच गाँव दे दो, वो खुश है। तो ये एक नेगोशिएशन के लिए, एक पीस प्रोसेस के लिए कृष्ण जी को भेजा गया था। तो Krishna ji was actually an ambassador of the Pandavas, जो वहाँ पे उनके लिए गए थे। एम्बेसडर का काम होता ही ये है, एम्बेसडर का काम होता है जब एक गवर्नमेंट दूसरे गवर्नमेंट के साथ डील करती है अपने कम्युनिकेशन को एस्टेब्लिश करने के लिए। एम्बेसडर, ये कॉन्सेप्ट जो है इटली से स्टार्ट हुआ, फिर तब तो हर जगह ही होता है। लेकिन एम्बेसडर और हाई कमीशन दोनों एक ही होते हैं बेसिकली, सिर्फ नोमेनक्लेचर का फर्क है।
जो कंट्री ब्रिटिश के कंट्रोल में थी, ब्रिटिश इंपीरियल या फिर ब्रिटिश एम्पायर का पार्ट थी, वहाँ पे होते हैं हाई कमिश्नर, बाकी दूसरी जगह पे होते हैं एम्बेसडर। इतना ही फर्क होता है, ठीक है। यानी कि ब्रिटेन का इंडिया में कौन है? हाई कमिश्नर है। इंडिया का कनाडा में कौन है? हाई कमिश्नर है, क्योंकि दोनों ब्रिटिश एम्पायर का पार्ट थे। इंडिया का ऑस्ट्रेलिया में कौन होगा? हाई कमिश्नर होगा। लेकिन इंडिया का अमेरिका में एम्बेसडर होगा, इंडिया का चाइना में एम्बेसडर होगा, इंडिया का रशिया में एम्बेसडर होगा। ये फर्क होता है। काम दोनों का बराबर ही होता है, एक जैसा होता है, ठीक है। तो Vienna convention of diplomatic relation जिसमें हम लोगों ने बात किया, बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी इस तरह की बात होगी तो हमेशा वियना कन्वेंशन आपको देखने को मिलेगा। 1961 के में इसके ऊपर सिग्नेचर वगैरह शुरू हुए थे, 1964 में पूरी तरह से लागू हो गई थी। दुनिया की हर कंट्रीज का पार्ट है इन दो को छोड़ के, Palau and the South Sudan. ये क्या कहता है, इसके अंदर एक टर्म यूज की गई है रिसीविंग स्टेट। रिसीविंग स्टेट मतलब होस्ट। जैसे मान लो इंडिया की एम्बेसी कनाडा में है तो कनाडा यहाँ पे एक रिसीविंग स्टेट है। और आपको जैसे मैंने बताया कि किसी देश की जो एम्बेसी होती है उसकी लोकल लैंड, मतलब उसकी एक लोकल टेरिटरी होती है। इंडिया की एम्बेसी अगर वॉशिंगटन में है तो वो जो टेरिटरी है वो हमारी टेरिटरी है, इंडिया की टेरिटरी है, अमेरिका की टेरिटरी नहीं है। और उसको सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाना वो अमेरिका की जिम्मेदारी है, इंडिया की नहीं है। भैया हाँ, वो हमारे दे-, आप, हमारी टेरिटरी आपके देश में है तो आप प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाओगे ना। आप कहीं जब शादी वादी में कहीं ते-, चले जाते हो तो कई बार होता है, ऐसा होता है ना कि आपके घर का जो कीमती सामान होता है कभी कभी आप किसी की जिम्मेदारी पे छोड़ के चले जाते हो, पड़ोसी के घर पे छोड़ के चले जाते हो, कोई गहने वहने होते हैं, तो जब तक वो उनके पोजेशन में रहेंगे तो उनकी प्रोटेक्शन की जिम्मेदारी भी उन्हीं की हो जाती है ना। इसी तरह से होता है ये। तो रिसीविंग स्टेट की जिम्मेदारी होती है कि भाई इनको कोई हाथ नहीं लगाएगा। अभी आपने देखा था थोड़े समय पहले लंदन में क्या हुआ था, आ, इंडिया के कॉन्सुलेट के ऊपर अटैक किया गया था और ब्रिटेन ने उन्हें प्रॉपर प्रोटेक्शन प्रोवाइड नहीं करवाई थी, कुछ वैंडलिज्म वहाँ पे हुआ था। तो इंडिया ने सीधा सीधा कहा था ब्रिटेन को कि भाई ये वियना कन्वेंशन का उल्लंघन आप कर रहे हो, हमारे कॉन्सुलेट को, हमारी एम्बेसी को पूरी तरह से आप क्या दीजिए, प्रोटेक्शन दीजिए, क्योंकि you are a signatory of the Vienna convention also. तो उन्होंने दिया भी। तो आर्टिकल 24, आर्टिकल 27, आर्टिकल 29 ये अल-, उसी तरह की बात करते हैं कि आप उनको सिक्योरिटी दोगे। दूसरी बात, इम्यूनिटी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे, यानी कि जो इंडिया के डिप्लोमेट्स होंगे, इंडिया के डिप्लोमेट या किसी भी कंट्री के डिप्लोमेट होंगे, आ उनको पूरी तरह से इम्यूनिटी प्रोवाइड की जाती है। आप कोई क्राइम कर दो, जैसे गुड़गांव में हुआ था कुछ समय पहले, सऊदी अरेबिया की एम्बेसी में कुछ क्राइम हो गया था, डोमेस्टिक हेल्प को मार दिया गया था, लेकिन हमारा कानून उसके ऊपर लागू नहीं हुआ, सऊदी अरेबिया का कानून उसके ऊपर लागू होगा। काफ़ी बड़ा मुद्दा हो गया था वो एक समय पे।
लेकिन उनको इम्यूनिटी है। और जैसे मानो का अभी जैसे जी ट्वेंटी का मीटिंग हुआ, तो जी ट्वेंटी के मीटिंग में चाइना के कुछ डिप्लोमेट्स अपने साथ कुछ डिवाइस लेके आए थे। अभी हमें पता नहीं है क्या डिवाइस थी, क्योंकि उनको इम्यूनिटी है। आप उनसे पूछ नहीं सकते भाई साहब इस सूटकेस में क्या है, आप अपने पेपर चेक करवाइए, आप कुछ नहीं पूछ सकते। डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी का मतलब यही है, आपको डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी मिली है, आपको कोई रोक नहीं सकता। आप आईएफएस ऑफिसर हो, एज ए डिप्लोमेट आप जा रहे हो, आप कोई कोई चेकिंग नहीं होगी आपके सामान की, आप सीधा निकलिए वहां से। हाँ, मतलब बॉम्ब वगैरह नहीं होने चाहिए ऑफ कोर्स, ठीक है, आप सीधा वहां से निकल सकते हो। इस तरह की चीज़ें जो है मिली होती हैं एक डिप्लोमेट को, बड़ी हाई प्रोफाइल चीज़ होती है, ये छोटी मोटी चीज़ नहीं होती है। एक समय ऐसा हुआ करता था इंडिया में जब लोग I S, I S, I P S officer बनना प्रेफर नहीं करते थे, आईएफएस बनना प्रेफर किया करते थे, क्योंकि वो ज़्यादा पावरफुल पोस्ट मानी जाती थी। इवन आज भी अगर कोई आईएफएस ऑफिसर अगर आता है कहीं पे तो उसको IAS रिसीव करने जाते हैं, मतलब एक स्टेटस अच्छा खासा होता है एक आईएफएस ऑफिसर का, सीनियर जो होते हैं। और उस समय बदल गया, अलग बात है, लेकिन आईएफएस की एक डिसेंट पावर होती है। आप होम मिनिस्ट्री के साथ सीधा कॉन्टैक्ट में होते हो, जबकि एक IAS officer, IPS officer home ministry के साथ कॉन्टैक्ट में नहीं होता है। तो वियना एक बहुत बड़ा सिटी है, बहुत जगह पे आपने वियना का नाम सुना होगा। तो वियना में बहुत सारी कन्वेंशंस होती हैं। ऑस्ट्री-, ऑस्ट्रियन सिटी है, ऑस्ट्रिया की है। तो आप वहाँ पे देखो कि वियना कन्वेंशन डिप्लोमेटिक रिलेशन हम लोगों ने भी बात किया। Vienna convention the consular relation, ये भी इसी का जो इसी का पार्ट है। Vienna convention the law of the treaties, Vienna convention the civil liabilities, Vienna convention succession of the state, Vienna convention of the physical protection of the nuclear material, Vienna convention protection of the ozone layer 1985, Vienna convention of the protection of the stratospheric ozone layer 1985। तो ये दोनों एक ही पार्ट हैं। वियना कन्वेंशन बहुत जगह देखने को मिलेगी आपको, और हो सकता है फ्यूचर में और भी देखने को मिले। तो वियना कन्वेंशन सिर्फ एक नहीं होती है, बहुत सारी होती हैं, ठीक है। OTT services government reach an easy compromise on the smoking warnings. तो बेसिकली जैसे हमारे नेटफ्लिक्स वगैरह है, वो सब है, ठीक है, तो उनके ऊपर जब भी कोई स्मोकिंग सीन आता है तो एक छोटा सा डिस्क्लेमर दिया जाता है कि स्मोकिंग इंजूरियस टू हेल्थ, ऐसा दिया जाता है ना। इसको लेके एक काफ़ी समय से इशू चल रहा था। यूजली जो हमारी मूवीज़ दिखाई जाती है, मूवीज़ में डिस्क्लेमर आता है, लेकिन ओटीटी प्लेटफॉर्म से डिस्क्लेमर नहीं आता है। तो काफ़ी समय से सरकार उनको प्रेशर डालने की कोशिश कर रही थी कि आप एक डिस्क्लेमर लगाइए यहाँ पे कॉर्नर में, जब भी कोई स्मोकिंग वाला सीन आता है, smoking is injurious to health. तो उसके बीच में अभी उन्होंने के बीच में थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ निकाला है। कुछ प्लेटफॉर्म कह रहे हैं हम लोग करेंगे, कुछ कह रहे हैं हम लोग नहीं करेंगे। इंटरनेशनली देखा जाए तो आ, ये डिस्क्लेमर वगैरह होते नहीं है, ना वहाँ पे मूवीज़ में होते हैं, ना वहाँ पे ऐसे ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पे होते हैं। इंडिया में थोड़ा कॉन्सेप्ट ही अलग है, हम उनको काफ़ी प्रेशराइज कर रहे हैं। तो स्मोकिंग के जो सीन है सिनेमा में वो बहुत पहले से दिखाए जा रहे हैं, ऐसा तो नहीं है कि अभी दिखाना शुरू हुआ है। अब देवानंद के ज़माने से लेके अशोक कुमार, मनोज कुमार, राजेश खन्ना, अक्षय कुमार और ये सब, मतलब नाइनटीन फोर्टीज़ से स्मोकिंग के सीन दिखाए जा रहे हैं। आजकल तो फिल्मों में इवन स्मोकिंग को ब्लर भी कर दिया जाता है, सिगरेट वगैरह को जब आपके हाथ में होती है। पहले तो ब्लर भी नहीं किया जाता था। अशोक कुमार बहुत स्मोकिंग किया करते थे अपने सीन्स में, वो देवानंद एक माने जाते थे स्मोकिंग सीन्स के लिए। राजेश खन्ना ने भी बहुत स्मोकिंग किया अपने सीन्स में। आजकल शाहरुख खान, अजय देवगन, अक्षय कुमार सभी करते हैं। क्या इम्पैक्ट पड़ता है इन हीरोज का समाज के ऊपर? क्या इनको देख के हम लोग सीखते हैं स्मोकिंग करना या नहीं सीखते हैं, या वे क्रिएटिव एक लिबर्टी होती है? ठीक है, स्मोकिंग को किस तरीके से दिखाया जाता है सिनेमा पे, क्या वो फिजूल में दिखाया जा रहा है या फिर उसका कोई रेलेवेंस होता है उस पर्टिकुलर, अ, सीन के अंदर, वो सब चीज़ें देखी जाती हैं। मान लो आपने कोई ऐसा करेक्टर दिखाना है जो स्मोकिंग ही करता है, तो उसको तो स्मोकिंग करते हुए दिखाएंगे आप लोग। तो इसके बीच में काफ़ी डिबेट है कि क्या समाज इससे इंपैक्ट होता है, क्या समाज अभी इंपैक्ट होने लगा है या पहले भी इंपैक्ट होता था जब देवानंद जी स्मोकिंग किया करते थे, अशोक कुमार किया करते थे नाइनटीन फोर्टीज़ में। ठीक है, टबैको कंजप्शन समाज की बात करें तो एक अलग मुद्दा बनता है। जब सिनेमा नहीं हुआ करता था तो उस समय क्या लोग टबैको यूज नहीं किया करते थे? तो हम लोगों ने कल भी इस टॉपिक के बारे में बात किया था कि समय, समाज के ऊपर सिनेमा का कितना इंपैक्ट पड़ता है। डेफिनेटली कुछ इंपैक्ट होता है। समाज का इंपैक्ट सिनेमा के ऊपर ज्यादा होता है, सिनेमा का इंपैक्ट कुछ हिस्सों पे ज्यादा हो सकता है। देखिए, पहले जमाने में तो सिनेमा की एक्सेस भी नहीं थी लोगों के पास, बहुत लग्जरी प्रोडक्ट होता था सिनेमा देखना। आजकल तो हर जगह मोबाइल फोन में आपके पास एक्सेस है, एक्सेस भी आपके ऊपर ज्यादा हो गई है। और एक चीज आप देखोगे, मतलब एक साइकोलॉजी की चीज होती है और तो कुछ नहीं है, जब आपके पास चीजें एक्सेस ज्यादा होती है, चीजों की अवेलेबिलिटी ज्यादा होती है, तो उस समय उसका इंपैक्ट कम होता है। जब एक्सेस कम होती है चीजों की तो उसका इंपैक्ट ज्यादा होता है, क्योंकि वो कम अवेलेबल है ना आपके लिए, तो उसका इफेक्ट ज्यादा है आपकी साइकी के ऊपर। पहले लोगों के पास सिनेमा नहीं हुआ करता था, तो जब वो सिनेमा देखने जाया करते थे कहीं कहीं सालों में किसी को दिखता था सिनेमा, तो इम्पैक्ट ज्यादा था उस चीज का, क्योंकि उसके मन में उसको लेके बहुत अलग तरह की फीलिंग होती थी। आजकल तो इतना इजीली अवेलेबल है, हर जगह सिनेमा अवेलेबल है, अब उतना ज्यादा इंपैक्ट नहीं है। कुछ लोगों का ऐसा भी मानना है, ठीक है, मेरा मानना नहीं है ये, बट कुछ लोग ऐसा भी मानते हैं। और हमारा जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे है वो कहता है कि इंडिया में स्मोकिंग कम हो रही है ओवरऑल। ठीक है, अब यहाँ पे देखोगे 10.7% जो है अडल्ट है इंडिया में स्मोक करते हैं, जिसमें से 90% विम-, अ, म, मेल हैं और 2% जो है वो फीमेल है। जबकि यही परसेंटेज कुछ साल पहले तक 24% भी हुआ करता था। जब इंडिया आज़ाद हुआ उस समय ये परसेंटेज 20% के आसपास हुआ करता था, आज ये 10% आ गया, मतलब आगे वाली जनरेशन कम स्मोकिंग कर रही है, और ये गवर्नमेंट का डेटा है। ठीक है, वीमेन के अंदर स्मोकिंग बहुत कम हुआ है। पहले हमारी दादी जी के टाइम पे या उससे पहले जो है वीमेन हुक्का पिया करती थी बहुत ज़्यादा, है ना, खासकर नॉर्थ इंडिया में।
वो बहुत कम हुआ है। आने वाली जनरेशन में वीमेन काफ़ी कम स्मोकिंग करती हैं, ठीक है। तो ये गवर्नमेंट का डेटा है जो कहता है, ठीक है। तो आप लोग अगर किसी अर्बन एरिया में जाते हो, दिल्ली विल्ली में जाते हो, अगर आपको वहाँ को कोई फीमेल अगर स्मोकिंग करती हुई नजर आती है तो पूरे समाज की सच्चाई नहीं है, पूरे समाज में स्मोकिंग ओवरऑल कम हो रही है, ठीक है। अमंग अडल्ट जो 15 साल से प्लस होते हैं, 28%, 8.6% of the population currently use tobacco. अब इस टोबैको में कई सारी चीज़ें आ गई, इसके अंदर च्यूइंग वाला, च्यूइंग, च्यूइंग, च्यूइंग करने वाला जो है वो तंबाकू भी आ गया, स्मोकिंग करने वाली सिगरेट भी आ गई, पान बड़ा मसाला बीड़ी वो सब आ गया। तो ये कितना हो गया अभी 28.6%। यूएन की रिपोर्ट भी ये कहती है 22.8% 2007 में था, जो कि 2021 में जो है 17% हो गया है। मतलब डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट भी कहती है कि स्मोकिंग कम हुई है over a period of time. India में भी काफ़ी कम हुई है, इवन वेस्टर्न कंट्रीज में भी कम हुई है जहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं। एक तो ये चीज़ थोड़ी सी आपको यहाँ पे आइडिया होना चाहिए। एक डब्ल्यू एच ओ के द्वारा एक एम्पावर करके एक स्कीम चलाई गई है जिसमें, अ, कंट्रीज पार्टिसिपेट करती हैं एंटी स्मोकिंग वगैरह वो सब करके, ठीक है, अ, वो सब किया जाता है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, 13 साल से 15 साल की उम्र में 8.5% करंटली यूज सम फॉर्म ऑफ टोबैको, ठीक है, सम फॉर्म ऑफ, आप च्युइंगम वाला भी हो सकता है, स्मोकिंग वाला भी हो सकता है, पान बड़ा मसाला बीड़ी कुछ भी हो सकता है, जिसमें से बॉयज आर 9.6%, गर्ल्स आर 7.4%, 4.1% smoke tobacco and 4.1% use smokeless tobacco. Smokeless tobacco की वही जैसे जर्दा बीड़ी में तो जर्दा, अ, पान ब-, मसाला बीड़ी वगैरह वो सब, विमल वगैरह वो सब आ गया है यहाँ पे, ठीक है, जिसके अजय देवगन जो हेड करते हैं, क्या बोलते हैं उसकी टैग लाइन भी बड़ी अजीब सी है, अजय, हाँ, जुबान केसरी टाइप का जो आता है ना वो उस, उस तरह का रहता है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आपको आइडिया होना चाहिए स्मोकिंग के बारे में। चलिए जी, Uh, as Supreme Court ask states to appoint officer under POSH. POSH मतलब protection of the sexual harassment at the work place, उसकी बात कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने ऑब्जर्व किया है कि 2013 में कानून पास होने के बावजूद भी अभी भी हमारे यहाँ पे बहुत सारी डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर स्पेशल सेल नहीं बनाए गए हैं वर्क प्लेस पे सेक्सुअल हैरेसमेंट को एड्रेस करने के लिए, जबकि 2013 में इसको मैंडेटरी कर दिया गया था कि हर स्टेट के अंदर, हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक ऐसा ऑफिसर होना चाहिए जो सेक्सुअल हैरेसमेंट वाले केसेस को एड्रेस करे, लेकिन अभी भी बहुत सारी जगह पे है नहीं। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि भैया आपको हम लोग 4 हफ्ते का समय देते हैं, 4 हफ्ते में इसके लिए कुछ ना कुछ आप करिए, नहीं तो फिर हमारे ऊपर छोड़ दिए, जो हम लोग करेंगे वो आपको पता चल जाएगा। तो सुप्रीम कोर्ट ने बेसिकली ऑब्जर्वेशन किया है। अब वर्क प्लेस क्या होता है? 2013 का जो एक कानून है ये वर्क प्लेस को कैसे डिफाइन करता है? Any place visited by an employee arising out of or during the course of the employment, including transportation provided by the employer for the undertaking such as a journey. मतलब किसी ऑफिस में जाते हो काम करने के लिए, वो तो वर्क प्लेस है ही, उसके अलावा अगर ऑफिस आपकी कंपनी ने कोई आपके लिए बस चला रखी है, गाड़ी चला रखी है आपको ड्रॉप करने के लिए, वो भी वर्क प्लेस का ही पार्ट है। ये कहता है हमारा 2013 का POSH act. It covers both organised and unorganised sector. Very very important point. Organise unorganised दोनों के अंदर इसको इंक्लूड किया गया है, ठीक है। ये 2013 में आप सोच रहे होंगे सर इतना इंपॉर्टेंट लेजिस्लेशन है 2013 में क्यों पास हुआ, सिर्फ 10 साल पहले। उससे पहले हम लोग क्या कर रहे थे? उससे पहले विशाखा गाइडलाइंस थी, ये कानून नहीं था। 1997 में विशाखा गाइडलाइन शुरू हुई थी और ये केस भी एक बड़ा ही वियर्ड सा केस था, in the sense unfortunate incident हुआ था राजस्थान में। एक महिला थी जो कि एक वर्कर थी गवर्नमेंट की तरफ से, और वहाँ पे एक चाइल्ड मैरिज हो रही थी, उसको रुकवाने के लिए वो गई थी और उनका सेक्सुअल हरासमेंट वहाँ पे हुआ था। उस समय वो केस जब हुआ था तो सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइंस दी थी जिसे विशाखा गाइडलाइंस कहते हैं। सरकार को कुछ कुछ चीज़ें बताई थी, उसके बावजूद भी कम से कम आप देख सकते हो यहाँ पे 16 इयर्स लग गए सरकार को पर्टिकुलर कानून बनाने के लिए। 2013 में वो लागू हुआ। कानून क्या कहता है? कानून ने वर्क प्लेस को डिफाइन किया, ऑलरेडी हम लोग ने देखा ये क्या होता है, ठीक है। एक मैकेनिज्म डेवलप किया, कंप्लेंट कैसे करनी है, किसको करनी है, वो सब यहाँ पे किया। एक इंटरनल कंप्लेंट कमेटी बनाई जाएगी, मतलब ऐसी कोई भी कंपनी जिसके अंदर 10 या 10 से ज़्यादा एम्प्लॉय होते हैं, वहां पे एक इंटरनल कंप्लेंट कमेटी होनी चाहिए। अगर कोई फीमेल एम्प्लॉय को कोई हरास करता है तो वहां पे जाके कंप्लेंट कर सकती हैं। उसके अलावा जो डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर एक लोकल कंप्लेंट कमेटी होनी चाहिए, और अगर जरूरत पड़े तो ब्लॉक लेवल पे भी हो सकती है। अगर किसी एरिया की पॉपुलेशन ज़्यादा है तो ब्लॉक लेवल पे आप कर सकते हो। ये मैकेनिज्म 2013 के अंदर कानून के अंदर बना दिया गया था। और ये कंप्लेंट कमेटी होती है, वैसे तो काफ़ी पावरफुल होती है। ये जो कंप्लेंट कमेटी होती है, चाहे वो कंपनी के अंदर हो, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट के अंदर हो, चाहे ब्लॉक के अंदर हो, इनको सिविल कोर्ट की पावर मिली होती है। मतलब इसको सजा नहीं सुना सकते वो कि आपको 2 साल की सजा दी जाती है, लेकिन सिविल कोर्ट की पावर होती है। मतलब एविडेंस कलेक्ट कर सकते हो आप, उनको सम्मन दे सकते हो, बुला सकते हो, बातचीत कर सकते हो, वो सब जो है इस इसके पार्ट होता है। फाइन भी लगाया जा सकता है, 50,000 रुपए तक का फाइन लगाया जा सकता है आपके ऊपर, ठीक है। और एक्सट्रीम अगर केस होता है आपको जॉब से भी निकाला जा सकता है। और यही बेसिकली इसका एक क्रिटिसिज्म भी है, बताऊंगा आपको कैसे काम करता है। तो act of the sexual harassment includes any one और the more of the unwelcome act. हम लोग किस किस को सेक्सुअल हैरेसमेंट बोलेंगे as per 2013 law? Physical contact, A demand for the request for the sexual favours, making sexual coloured remarks, आजकल लोग बहुत कलर्ड रिमार्क्स देते हैं, शोइंग पोर्नोग्राफी और any unwelcome physical, verbal और the non verbal conduct of the sexual nature. ये ओपन डेफिनेशन रख दी गई है केस टू केस बेसिस पे, इसको हम लोग हैंडल करते हैं। ठीक है, तो ये मैंने आपको बता दिया सिविल कोर्ट का जो पावर होती है। अब बात आती है क्रिटिसिज्म की। दिक्कत क्या है? प्रोविजन सुनने में तो बड़े अच्छे अच्छे लग रहे हैं, लेकिन फिर भी क्या प्रॉब्लम है? एक बड़ी प्रॉब्लम यह है कि सिर्फ पचास हजार रुपये तक का फाइन लगाया गया है। भाई कोई आदमी अगर किसी को सेक्सुअली हैरेस करता है तो पचास हजार रुपये देके छूट जाएगा, तो ये एनफ नहीं है। पांच लाख होता, दस लाख होता, पंद्रह लाख होता तो आदमी करने से पहले पचास बार सोचता। दूसरी बड़ी बात, जो इंटरनल कंप्लेंट कमेटी होती है, इसके अंदर कंपनी के ही लोग होते हैं, कोई सीईओ होगा, मैनेजर होगा या और कोई सीनियर एम्प्लॉइज होंगे। अगर उन्हीं के खिलाफ कंप्लेंट होगी तो कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो जाएगा। मान लो एक बोर्ड के अंदर पांच मेंबर हैं, पांचों अच्छे अच्छे दोस्त हैं, फ्रेंड्स हैं। अब एक के खिलाफ अगर कंप्लेंट होगी तो ये चार लोग हो सकता है उस कमेटी के अंदर बैठे, तो भैया इसको ये कैसे इसके अगेंस्ट में चले जाएंगे, तो इसका पलड़ा भारी हो जाएगा। कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे होता है। और ये जो कंप्लेंट कमेटी है, इनको सिविल डिस्प्यूट की पावर दी गई है, क्रिमिनल एक्ट की पावर नहीं दी गई है। सोच के देखिए, sexual harassment at work place, ये तो क्राइम हुआ ना, ये क्राइम हुआ, उसके बावजूद भी हम लोगों ने इसको सिविल कैटेगरी में डाला हुआ है, जबकि इसको क्रिमिनल कैटेगरी में डालना चाहिए। यहां पे ये बड़ी इंपॉर्टेंट जो है वो चीज है। उसके अलावा सेंट्रल गवर्नमेंट कोई centralise all over India data जो है रिलीज नहीं करती है। भैया किस कौन सी कंपनी में कितनी कंप्लेंट आई, कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट से कितनी कंप्लेंट आई, कितनों को हम लोगों ने हैंडल किया, वो कुछ नहीं बताया जाता। इंडिया में 95% वीमेन जो है इनफॉर्मल सेक्टर में काम कर रही हैं, और इनफॉर्मल सेक्टर में कोई लोकल कमेटी है ही नहीं, क्योंकि सरकार की तरफ से ऐसा कुछ मैंडेटरी तो कर दिया गया है लेकिन कोई प्रोविजन नहीं है इंप्लीमेंट करने के लिए। समस्या हमारे यहाँ पे यही है, कानून बढ़िया है, इंप्लीमेंटेशन नहीं होता है, सबसे बड़ी दिक्कत। और यार फीमेल को डिस्करेज किया जाता है सेक्सुअल हैरेसमेंट की कंप्लेंट को रेज करने के लिए, क्योंकि उनको ये बताया जाता है कि अगर आप ऐसी कंप्लेंट करोगे तो आपकी नौकरी जा सकती है। तो पहली हमारे यहाँ पे महिलाओं को काम नहीं है, जिनको काम मिलता है उनको ऐसी ऐसी चीज़ें सामना करनी पड़ती हैं, तो इस वजह से बहुत बार कंप्लेंट हो भी नहीं पाती है। हमारे बजट में इसके लिए कोई सेपरेट प्रोविज़न नहीं है, किसी स्टेट में सेपरेट प्रोविज़न नहीं है अनफॉर्चुनेटली। ज़्यादातर कंप्लेंट ऑनलाइन की जाती है she box के द्वारा, और हमारे यहाँ पे महिलाएं कहाँ इंटरनेट यूज़ करती हैं, बहुत कम महिलाएं इंडिया में इंटरनेट का यूज़ करती हैं, तो वो तो कंप्लेंट वैसे भी रेज नहीं कर पाएंगी। पर सीधी सी बात है, आप कंप्लेंट करोगे कहाँ? कमेटी के पास ना, कमेटी तो आपके वहाँ पे है ही नहीं ना, आपकी कंपनी में कमेटी है, ना आपके ब्लॉक में कमेटी है, ना आपके डिस्ट्रिक्ट में कमेटी है, कहाँ कम कंप्लेंट करोगे? आ, अगर कंप्लेंट करोगे तो फिर आपको लॉयर के थ्रू आना पड़ेगा, पैसा लगता है, समय लगता है, हारासमेंट वो अलग से होती है। फिर ये कुछ समस्या यहाँ पे है और इसलिए इसका सॉल्यूशन ढूंढना भी जरूरी है। क्या सॉल्यूशन है?
Role of the National Commission of the Women, आप इनको एम्पावर करिए, अवेयरनेस फैलाइए, सोशल अटेंशन देने की रिक्वायरमेंट है, ठीक है। खासकर जो डोमेस्टिक वर्कर्स हैं गारमेंट सेक्टर में या किसी और सेक्टर में, जो इनफॉर्मल सेक्टर भी बहुत होते हैं, ठीक है, वो जेंडर न्यूट्रलिटी यहाँ पे करना जरूरी है। ट्रांसजेंडर्स को इंक्लूड करिए, मेल्स को इंक्लूड करिए, क्योंकि सेक्सुअल हैरेसमेंट तो उनका भी हो सकता है ना। Auditing and the fund allocation, her company में, हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर लोकल कंप्लेंट जो कमेटी होती है, इनकी टाइम टू टाइम ऑडिटिंग होनी चाहिए, कितना बजट इनके पास आया है, कितनी कंप्लेंट आई है, किस कंप्लेंट के अंदर क्या-क्या चीज़ें हुई हैं, कितना सोल्व हुआ है, नहीं हुआ है, वो सब डेफिनेटली यहाँ पे होना चाहिए, राइट। इफेक्टिव अपॉइंटमेंट होनी चाहिए ऑफिसर्स की। एक तो सिर्फ और सिर्फ 2013 में कानून बनाने से सारी समस्याएं सोल्व नहीं होंगी, ग्राउंड लेवल पे अभी भी काम करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, ठीक है। बस ये करना आपने। उसके अलावा एक एडिशनल आर्टिकल है मैनुअल स्कैवेंजिंग को लेके, जो मैं नहीं करवाऊंगा बेसिकली, ये आपकी मैंने सेल्फ स्टडी के लिए यहाँ पे डाला है क्योंकि ये पुराना कंटेंट है, देखिए हम लोगों ने पहले भी इसको किया था, ठीक है, तो इसीलिए मैंने इसको सेल्फ स्टडी के लिए डाला है। तो आई थिंक हम लोगों ने सारे टॉपिक कवर कर लिए हैं। तो एस्पिरेंट्स आज के लिए इतना ही। Thank you very much, all the best, जय जवान जय किसान, थैंक यू।